तक्रीबन पचास टन बीज बिक चुका है और जो जो किसान बोए हैं वहां का उस्साह जनक पैडाम भी आ रहा है इस इस बीज में कहीं भी एक दाने में आपको मरा हुआ दाना नहीं मिलेगा सारे दाने जितने जमीन में पढ़ते हैं वो सब अंकुरित हो रहे हैं मैं समझता हूँ कि सरकार की मंसा भी है और एक दिमी होने कनाते हमारा फर्ज भी है कि हम जहां रहते हैं वहां रहने वाले किसानों का आय बढ़ाई जाये उनका जीवन अस्तर सुधरे इसी को दिश्गत रखते हुए मैं एक बरायटी है गेहूं की जिसका नाम सर्वती है किस वासन भरोसा दिया है कि आप जो गेहूं पैदा करेंगे उस गेहूं को हम बाजार भाव से दो सुरूपया कुंटन ज्यादा भाव कि देंगे मेरा में जो मोटिव है वो यही है कि किसान भी अपनी उपच का अच्छा लाब पाए और वह गेहूं जो अमेठिम पैदा हो वह गेहूं का बना हुआ आटा जो आधनिक तकनीक से पिसाई होगी अब आपको बता दूँ कि यह जो जिस तकनीक का प्रियोग किसाई में हमारे प्रतिष्ठान में किया जाएगा यह तकनीक भारत में पहली बार एड़ाप्ट की गई है और इसका बना आटा पूरे देश में ब्रांडिंग करके देचा जाएगा यह जीज जो आप बता रहे हैं जीज कहा किन दुकान के उपलद देख और क्या किसानों को इसरे कोई सब्सेडिंग यह तरही हैं किसानों को साथ पॉइंट बनाए गए हैं जहां से उनको बीज मिलेगा और मैं आपको बताना चाहता हूं कि बाजार भाव से कम भाव में हम बीज भी दे रहे हैं उस पे साथ से आठ रूपई किलो का जो खर्चा आ रहा है वहां मेरे प्रतिष्ठान द्वारा मेरी फर्म द्वारा उसको सेर किया जा रहा है जिससे किसानों को बीज कम भाव पड़े अब इसका मूल 30 रूपिया प्रत किलो है 900 रूपई बोरी यह आप बितरन कर रहे हैं सर्वति को हुँ इसमें किसानों क्या फाइदा होगा और कैसा क्या स्कीम है इसमें इसमें है स्कीम जो है जब यह भाई क्यों कर रहे हैं सर्वति क्यों को नाम है सर्वति और उसके बाद किसान ले जाके बोएं बोएंगे तो उसमें आर्थ से द मिलेगा उनको लाव एक तो मेरे निज़ फैक्टी कैंपस में उपलब्ध है दो पॉइंट भेटुगा बलाक में है एक टिकरी गाउं में ग्वाल चावराहा पे एक पॉइंट दुरगापूर में है एक पॉइंट गवरी गंज में है एक संगरामपूर में है इसका सारा तक तक्रीबन पचास टन बीज बिक चुका है और जो जो किसान बोए है वहां का उस्साह जनक परणाम भी आ रहा है इस इस बीज में कहीं भी एक दाने में आपको मरा हुआ दाना नहीं मिलेगा सारे दाने जितने जमीन में पढ़ते हैं वो सब अंकुरित हो रहे हैं और उ अंकुरित हो रहे हैं